सो गज आज के इस वाले वेडियो में हम करने वाले हैं एक क्लिक में अपनी फोटो को आइडिट जैसा कि आप लोग जानते हैं मैंने अपने यूटूब चैनल पे एक पोल क्रियेट किया था उसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि मैं आप लोगों को एक क्लिक में फोट को एक click में edit कर सकते हैं वो भी बिल्कुल simple तरीके से तो चली इस वाल एडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं सो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को यह बता दूं कि आपको इस app को कैसे download करना है तो सबसे पहले आपको अपनी play store को open कर लेना होगा और open कर लेने बाद आपको search box में जाके यहाँ पर type कर देना होगा 3D LUT जैसे ही आप इसे type करेंगे आपके सामने सजेसन में आ जाएगा इस app का इस type का लोगों मिल जाएगा देखने को जिस पर हम लोग क्लिक कर देंगे कर लेने बाद इस app को आप लोगों के सामने कुछ इस type की इंटरफेस देखने को मिल जाएगी तो सबसे पहले आप अपनी mobile डाटा को on कर लेने बाद तभी आप इस app को खोलिएगा तो open कर लेने बाद आप लोगों के सामने कुछ इस type की देखने को मिल जाएगी तो simply हम लो कि कैसे एडिट करना है तुझे मैं यहां से ले लेता हूं देन गाइस फोटो आज आनेक बाद आप लोग देख सकते हैं हमारी फोटो आख चुकी है तो आज आनेक बाद आप लोगों को उपर साइड में थ्री ओप्सन मिल जाएंगे पहला मिल जाएगा आपको बेसिक दूसरे नमर पर आपको लट मिल जाएगा और तीसे नमर पर आपको रोटेट तो पहले नमर पर बेसिक पर हम लोग क्या करेंगे अपनी फोटो की जो कलर है इसको हम लोग अर्जेस्ट करेंगे तो सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं हमारी फोटो में काफी फीका फन है तो यहाँ पर हम लोग situation को increase करेंगे तो आप लोग को नीचे साइड में यहाँ पर एक situation का option मिल जाएगा इस पर हम लोग click करेंगे इसको हम लोग ऐसे increase कर देंगे जितना आपको चाहिए अपनी फोटो के हिसाब से इसको increase कर लिजेगा और यहाँ पर आके हम लोग इसकी contrast को भी थोड़ा सा increase कर लेंगे देन गैज इतना setting कर लेने बाद आपकी फोटो को देख सकते हैं lighting condition काफी सही हो चुकी है तो आप लोग के सामने उपर में एक बीच वाले के option जो लट वाला option लिखा है इसपे हम लोग क्लिक कर देंगे देन गैज आपको जैसे ही लट पे क्लिक करेंगे यह थोड़ा सा loading लेगा और आपकी यह open हो जाएगी आप लोग data on करके रखिएगा और आपको लोग ऐसे scroll करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा top 25 तो इस पे हम लोग क्लिक करेंगे यह वाला option देन गैज जैसे ही आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा यह भी loading लेगा और आप लोगों के सामने यह खुल जाएगा तो guys आप लोग magic देखिएगा इसके बाद आप एक क्लिक में अपनी photo को edit कर सकते हैं देखिए जैसे ही आप हम क्लिक करेंगे पहले नमर पे ओ guys आप लोग देख सकते हैं आपकी photo एक click में edit हो जा रही है और आप यह सोच रहे हैं कि यह कही color है तो नहीं भाई आप देखते आप देखिए आप एक क्लिक में अपनी photo को edit कर सकते हैं बिलकुल एक क्लिक में और आपकी face देख सकते हैं थोड़ा सभी खराब नहीं होगा जैसे ही आप click करेंगे आपकी photo देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से edit हो जा रही है बिलकुल एक click में ना कोई preset लगेगा ना ही कुछ लगेगा और यहां से आप अपनी photo आप एक beginner हैं तब भी आप इसे use कर सकते हैं आप काफी अच्छा photo edit कर सकते हैं इससे देख सकते है आप यहां से कोई भी color डाल सकते हैं जो फिलाल आपको अच्छा लगे वो रख देख सकते हैं तो मैं यही वाला रख रहा हूं orange tone मुझे काफी सही लग रहा है इसको रख लेने बात आपको यहां से right पर click कर देना होगा जैसे ही guys आप right पर click करेंगे आप लोगों के सामने यहां पर एक save to gallery का option मिल जाएगा तो इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और हमारी photo gallery में save हो जाएगी